मैंने बच्चों से जिन्होंने skill in teaching exam देना था उनसे बात की कि आपको कौन कौन से doubt है जब आपने skill in teaching जो final exam है जो discussion lesson देना है उन्होंने जो question पूछे उनके base पर ये मैंने वीडियो त्यार की है उनके doubt को clear करने के लिए क्योंकि ये बात याद रखनी है कि जब आपको skill in teaching में evaluate किया जा रहा है यहां आप हो और यहां students हैं वो भी real और यहां पीछे एक external और एक internal teacher educator as examiner बैठा हुआ है तो आपने कैसे enter होना है कैसे वो उन्होंने evaluate क्या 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 करना है अगर आपको यह पता है यह university का rule पता है जा एफिलेटिम बॉडी का rule पता है कि यह evaluation का criteria यह होता है ऐसे marks लगते हैं तो आप उन बातों का ध्यान रख सकते हो सिर्फ 20 minute का यह exam होता है तो सबसे पहले हां कुछ tips होंगे यह इसमें पिछले वीडियो में मैंने एक वीडियो में जो इस से ही related था during skilling teaching exam में उसमें सिर्फ error और mistakes discuss थी जो 10-11 mistakes है वो कैसे avoid कर सकते हैं वो वीडियो अलग देख सकते हो यहां पर tips जो हैं उनकी बात की जाएगी that is why इसको part 2 भी मैंने कहा है हम यह जानते हैं कि skilling teaching की पहली वीडियो हमने बात की थी before examination अब during है एक during error की है और यह tips की है mean positive things इसमें होंगी ज्यादा एक university का मेरे पास जो letter है उसकी यह photo है कि क्लिन teaching exam के दौरान criteria क्या होना चाहिए general guideline है specific नहीं है उसमें important है दो चीजें जो आपको पता होनी चाहिए खास करके यह गुरुनानक देव university का है उनको तो follow करना होगा इंडिया की कोई और university है तो वो भी normally यही criteria बनाती है first क्या है इन्होंने रखा यह सारी university नहीं रखती कि maximum 85% marks लगेंगे अगर 85% marks से ज्यादा marks लेने हैं for example teacher educator को यह लगता है कि 90% marks देने हैं तो वो special committee बैठेगी जो उसका उसकी re-evaluation करेगी re-evaluation के लिए उसको lesson plan उस बच्चे का जमा करवाना होगा वीडियो recording जमा करवानी होगी और उसकी audio visual aid जो भी है जमा करवानी होगी उसकी evaluation होके फिर देखा जाएगा कि 90% marks लगने हैं या नहीं दूसरा point है पिछले ही उसमें लिखा था कि जो marks की division है यह बहुत ज्यादा important है कि normally जिनको measurement and evaluation की समझ है वो marks ऐसे लगते हैं for example आप 100 students हो B.Ed के okay 100 students हो तो आप university यह कहती है कि normal probability करके मताबिक marks लगने चाहिए for example गुरुनानक देव university नहीं कहा है कि highest marks 85% लगेंगे यह limit बना लिए कि हमने 85 नहीं यहां लिखते हैं 85% यहां marks हैं और यहां पर 80 माल लिजिए और यह माल लिजिए आपके 75 और यह माल लिजिए आपके 70 और यह 65 और यह 60 से कम minus ओके तो normal probability curve क्या कहती है कि 1% या 1 या 2% बच्चे होंगे जिनके 85 से plus लगेंगे 13% बच्चे यह होंगे जिनके 80 से 85 तर लगेंगे यह 13% है ठीक है इसी दरा इस ब्लॉक में आप देखोगे क्योंकि स्मिट्री होती है जो normal probability curve होती है इदर इसके भी 13% है यह भी 13% जिनके average से इतने कम 60 70 से कम लगेंगे 60 के बीच लगेंगे ओके यहां वैसे वो आना चाहिए 65 ऐसे ही 34% यह है 34% यह है यह middle range है means को जिनके maximum marks लगते हैं तो 75 से 85 34 बच्चों के जा 34% के ऐसे ही 70 से 75 इतने बच्चों के इसका मतलब है कि हर हालत में अगर ऐसे evaluation होती है तो कुछ बच्चों को lower category में रखे ही जाना है जिनके marks कम होगे ऐसे नहीं हो सकता हाँ वहां गलत होता है corrupt education system में ऐसा होता है कि यह करव यह negative वाले कम रखे और high वाले यह बढ़ा दिये यह secured करव है आप economics वाले हो stat वाले हो आपको पता है यह नहीं बनते है जब में कॉडिनेटर के पास यह list जाती है वो देखता है कि यह जो 80 से plus है वो ही इन्होंने 30% लोगों के लगा रखे हैं बच्चों के लगा रखे हैं तो वो इसको moderate करने point काड़नता है और इनके जो है इनको करके normal shape में लाने की कोशिश करते हैं teacher educator से करवाया जाता है सो यह याद रखना है कि अगर मेहिंत करोगे presentation अच्छी करोगे तो अच्छे माक्स है हलाल की कमाई खाया करो यार corruption में अपने इमान को मत भूल जाओ ओके यह बात थी के evaluation कैसे होनी है next point क्या है कि class में आपने enter कैसे होना सबसे पहला काम आपका होना है दो चीजों को चेक करना first is chart board second is audio visual setting chart board पर क्या check करना है यहां पर for example जो university role number बच्चे का लिखा हुआ है वो उसको rub करना है number 1 अपना role number लिखना है number 2 topic जो पहले teach करके जा जुका है for example इस room में है जहां सारे science के ही teach कर रहे है science अगर लिखा है okay subject ठीक है लेकिं topic आपका बगल गया है topic जो बगल गया है वो पहले वाला rub कर देना है तो वो आपकी planning के मताबक role number आपने लिख दिया लेकिन topic blank कर देना है यह क्यों करना है क्योंकि हर बर्षयन approach के मताबक अगर आप teach करते हो तो आपने previous knowledge testing PK testing के बाद जब announcement of the topic आता है तब आपने topic को यहां fill करना है board आपने साफ कर लिया लेकिन audio visual setting की ही नहीं audio visual setting में क्या है आपने for example आपका model है okay chart है PPT है PPT हो सकती है okay model है तो उसको रखना कहां है normally पहले एक दिन पहले वहां arrangement हुआ होता है लेकिन आपने check करना है कि मेरे model रखने के लिए जगा है नहीं तो tension बढ़ जाएगी आप गबरा जाओगा performance down हो जाएगी चार्ट को display करने के लिए जगा है क्या वहां मेरा चार्ट मेरी जो जितना मैंने लिखा हुआ जैसे बनाया हुआ suitable जगा है कि बच्चों को दिखाई देगा चिपकाना है double tape लगानी है hang करना है ये पहले भी चेक करना है एक दिन पहले चेक करना है एक दिन पहले चेक कर लो तो best है दूसरी बात अगर laptop जो computer college का है उसका format match नहीं करता ये computer वाले teacher को पता होता है तो आपने PPT त्यार की थी आपका font सब कुछ त्यार था लेकिन वहां जाके वह बिगड़ गया सारा काम खराव हो जाता है इसलिए जिस system में आपने जाके teach करना है उस system को check करना है कि मेरा computer जहा पहले तक ये काम कर लेना कर लेना चाहिए दूसरा idea यह है कि अपना laptop लेके जाओ उसमें PPT रखो उसमें आपने जिसमें बनाई है उसको insert करो और अपनी teaching शुरू कर दो second point है इंट्रेस को natural बनना चाहिए यह point है कि for example कई बार हम करते हैं अच्छा बच्चो मैं आप से ना क कुछ प्रशन पूछोंगा प्रशन पूछोंगी नहीं ऐसे नहीं है natural रहना है वह कैसे हो सकता है next point देखो यह बहुत बच्चों ने कहा के introduction of the problem यह बहुत problem है उसका एक ही principle है कि कैसे आपने introduce करवाना है first and last create interest कैसे कर सकते हो आप मैंने लिखा है always use audio और visual aid जब आप topic को introduce कराना चाहते हूं सिर्फ question मत पूछो question को av aid की help लो most common aid आपका green board black board आपका लिखा हुआ है for example जो भी आपका concept है उससे related information जहां previous chapter में से जहां बच्चों की knowledge उससे related जो life की example है उससे related कोई आप picture लेके जाओ कोई movie लेके जाओ कोई story उससे event narration जो एक event जैसे कह सकते हो कल मैं ऐसे आ रहा था मैंने देखा कि एक जो apple वाला है वो इतने के safe देख रहा है दूसरे इतने के दे रहा है कोई ऐसी situation कि मैंने देखा कि दो जने जगड रहे थे कोई भी situation आप जो आपके topic से related है वो आप story जैसे सुना सकते हो अच्छा आप drama role play कर सकते हो दो बच्चों को बाहर निकाल के आप कह सकते हो for example आप रिक्षा वाला हो आप जो है सवारी हो तो आप जाना चाहते हो जल्दी में है इसको मनाओ तो कैसे मनाओगे ठीक है मार्किट में गए हो मार्किट में आप प्राइज कम करना चाहते हो कैसे उससे बात करोगे ड्रामा शुरू हो सकता है current event आप news paper ऐसे ही आज का दो दिन पहले का news paper लेके जा सकते हो news की जो clip है movie है आपके पास वो लेके जा सकते हो PPT पर display करते हो यह सबसे पहला काम को अगर कुछ भी नहीं हो तो बोर तो है ना for example ओके बैटा यह दो फिगर हैं यह बताओ के इन में दो difference और दो similarities क्या है एक difference एक similarity क्या है यह दो difference कोई भी question है अब क्या हुआ कि बच्चे attract हो गए इसको देखके सामने पड़ी है चीज audio visual एग में क्या है कि चीज सामने पड़ी है उनको कोई एक वीडियो है science की जब plane की वो मैं share करता हूँ अभी तो उसको जरूर देखना कि उसने बच्ची ने कितनी अच्छी तरह से क्या किया कैसे introduce किया तो final point है आप जाते ही अगर कुछ नहीं है तो green board use करना ही करना है आप जो normal probability करब है उसमें mostly जो coordinator जो main जिसने आपकी marks की list final करनी होती है वो ये कहते हैं कि ये जो negative side है अगर बच्चे की voice ही low है तो उसको सीधा low category में रखो marks कम category में इसका साफ मतलब हुआ कि आपको average जहां plus आपकी volume चाहिए mean examiner सबसे पीछे बैठे हैं उनको पन से कम आवाज सुनाई देनी चाहिए दूसरी बात अगर आप इतना उंची बोलते हो कि आप में कमपन नहीं है confidence है anxiety नहीं दिखाई दे रही है और आपको पता है कि आप आँखों में आँखे डाल के बोल रहे हो तो उससे discipline जो control होना है वो भी हो जाएगा हाँ अपने cheek जैसे नहीं cry नहीं करना volume को up रखना है जब भी किसी का volume up होता है attention बढ़ जाती है तो आपका volume अगर low है तो सीधी बात है कि आप negative में जा रहे हो average से plus जो जितने भी effective teacher या teaching हुई है उनका volume average से above रहता है इस बात का धिया दिखना है next है कि speed कितनी हो आपके teach करने की speed का principle है synchronize अगर for example बच्चे cognitive level उनका cognitive level low है average है high है आप शबद नहीं यूज़ कर सकते हैं कि बच्चे हुश्यार हैं बच्चे average हैं जा बच्चे backward हैं अगर वो lower हैं अगर वो for example government school के हैं जा उनको उनके माता-पिता पड़े हुए नहीं है उनकी basic नीडी पूरी नहीं होती है उनका previous वो कम होगा तो उनकी knowledge learning कम होगी UNESCO ने भी जो इंडिया पर survey किया है यहीं बताया है ना कि एक aspect quality का है कि parents और वो background बच्चा क्या लेके आता है अगर बच्चे उस category से हैं जो mostly government school में होते हैं तो आपकी speed slow होगी तेज नहीं बोलोगे बच्चे के मन में कुछ नहीं जाएगा अगर cognitive level जादा है जब बच्चे हुशार है जब बहुत अच्छी cream जैसे हैं उनकी learning पहले से high है फिर आप उनके मतावक अगर average हो अगर high speed high ability वाले हैं तो थोड़ा तेज कर सकते हो पर यह principle better है क्योंकि individual difference का ध verbalism is rejected so average or low speed से आप चलोगे यह आपने साथ साथ में देखना है ना कि बच्चों से चेरों से समझ आ रहा है इधर देखो इधर देखो जो बच्चा कम हरकत कर रहा है उसको भी देखो इसको समझ आ रहा है उसे पूछ सकते हो तारे जमी पर अमीर खान कैसी पूछता है दो ब साथ साथ में evaluate बच्चे को करना है classroom में दो तरह की घटनाएं होती है positive और negative नेगिटिव वह आपको लगता है लेकिन psychology उसको negative नहीं कहती शरारत कर रहा है बच्चा करना है या active होना चाहिए बच्चे और बिमार करके बिठाने है कि कुछ मत बोलो आपने focus positive पर करना है focus positive answer देना है जो बच्चा attend कर रहा है वो जो बच्चा learning को facilitate कर रहा है जो बच्चा गलत दे रहा है जवाब लेकिन कोशिश तो कर रहा है यह सब कुछ positive है आपने positive पर focus करना है negative पर अगर ज्यादा focus कर गए आपका temper lose हो जाता है और आप सारी teaching 2-4% case होते हैं ऐसे कि आप अपना temper lose कर जाते हो next है attend all the students एक category mostly क्या होता है कि एक category जो बच्चे जवाब दे रहे हैं उनको attend करने लगते हैं नहीं जो एक बच्चा जवाब बार बार दे रहा है उसको छोड़के उसको कहो कि इनके साथ share करो जहां दूसरे अच्छा इस तरफ वाले बच्चे आपने जवाब देता है कोई बार ने सोचो गलत जवाब आता है आप अपनी freedom दे दो आप ये पहले कहो कि बोलो आने दो गलत जवाबी बे आने दो लेकिन इनको discourage नहीं करना हर हालत में ठीक है वो different level है पूरी questioning पर एक वीडियो बन सकती है यहां बात नहीं करूंगा सो सभी बच्चों को involve करना है avoid दो बातें बार बार हैं जो गलतियां होती है बच्चे बोलते है ठीक है ठीक है ठीक है समझा गया समझा गया यह बोलनी नहीं है बाते तकिया कलाम वो personality में भी ठीक नहीं लगता classroom में under evaluation भी ठीक नहीं लगेगा इसको avoid करना है अच्छा कई बच्चे 10 से 15% वो ऐसे देखेंगे कि देख रहे हैं मुझको marks लगा रहे हैं smile कर रहे हैं nodding कर रहे हैं उनको अच्छा लग रहा है आपने में उनको judge करना उनकी यह मानना है कि evaluation examiner तो class में बैठा ही दी हैं सिर्फ आप हो आपके students हैं next है reinforcement means जो आप reward देते हो आप शाबाज देते हो आप smile किसी बच्चे ने सही answer दिया थोड़ा सा correction आपको अच्छा लगा उसको दो कुछ पर वो कि अगर छोटा सा काम किया आपने उसको hero बना दिया जहां इसको bias reward दे रहे हो किसी को ज्यादा किसी को कम नहीं realistic जो जितनी deserve करता है अगर आप किसी behavior को ज्यादा reward शाबाश भी जाता है बाकी बच्चे discourage होते हैं अगर उससे कम देते हो तो भी बच्चा वो answer जा वो अपनी tendency जो है अच्छी आदत है वो छोड़ने लगता है कि उसको reward नहीं मलता behaviorism का rule है punishment 100% avoided extreme condition में हो सकती है लेकिन आप violent behavior नहीं दिखा सकते आप डांट नहीं सकते during examination क्योंकि आपने training ली हुई है सिर्फ आपको 20 minute मिले हैं उसमें कोई punishment नहीं आपने अपना negative behavior या emotion शोग नहीं करने small reaction होते हैं कई छोटे छोटे उनको ignore कर दीजिए behaviorism में skinner की theory की implication है कई भार कई चीजों को ignore करना पड़ता है family में भी आप ignore करते हो पर ये आपकी ability है कि आपको पता है कि इसको ignore करना है या नहीं करना बच्चे ने वलगर बात कर दी क्या ignore करना है नहीं करना है उसको issue नहीं बनाना हाँ ignore वहां कर दिया लेकिन class के बाद उसको बुला लिया सबके साथ सामने नहीं डांटा सो छोटी छोटी कई बाते होती है जो बच्चे enjoy करते हैं एक दूसरे के साथ कहते हैं शिकायत करते हैं सर ये ऐसे कर रहा है हंस रहे हैं आपस में कई बार वो ignore करनी पड़ती हैं disturb नहीं होना activities के marks हमेशा ज्यादा होते हैं कोई भी activities जिसको participation भी कहते हैं आप कोई operators लेके जा रहे हो कोई work sheet लेके जा रहे हो कोई moment करवा रहे हो कोई operators को जोड़ के ऐसे करके ऐसे करके देखो ऐसे करके देखो जैसे लैब में काम करते हो कोई ऐसी activity आप रख सकते हो role playing रख सकते हो तो activities जितने ज्यादा होगी उतने इंपॉर्डन meaningful activity की exam में बहुत ज्यादा है याद रखना है जब आप question पूछते हो तो question पूछने के बाद ये question पूछा उसके बाद एकदम answer नहीं आना ये gap जो है wait time इसको बोलते है peter seated में भी आता है wait time अच्छा wait time कितना चाहिए wait time चाहिए अगर आपका blooms की taxonomy है अगर lowest level है आपका for example भारत कब आजाद हुआ हना आपने lowest level है हना तो इसका wait time बहुत कम होगा इतना अगर आपका understanding application जैसे जैसे higher question है इसका wait time बहुत ज्यादा होगा आपको हो सकता है 30 seconds एक minute वह ये भी हो सकता है कि आपको हो जब आपका question higher level का है जैसे difficult है तो आप ये allow करो difficult level ज्यादा है कि बेटा आप दो-दो के group बनाओ मैं आपको 30 seconds दे रही हूं 1 minute दे रही हूं एक्जाम में ज्यादा नहीं दिया जा सकता ठीक है तो आप interact कर सकते हो stimulus variation भी होगी तो difficult challenging question पूछो वेट टाइम बढ़ाओ अगर नहीं है तो वेट टाइम कम कर दो और तो एकदम question के बाद answer ये बिलकुल गलत है तो ये कुछ बातें थी जिनका आप ध्यान रखके अपने teaching को better कर सकते हो साथ में जो error वाली वीडियो है वो भी देख लेना अगर आपकी कोई quarry है आप comment box में लिख सकते हो thank you